दोस्तों, इस वीडियो में आपके तीन favourite superstar Roman Reigns, Brock Lesnar and John Cena को लेकर कुछ बड़ी अपडेट है, तो वीडियो एंड तक देखना। तो सबसे पहले बात करते हैं Roman Reigns की। तो देखो, Elimination Chamber 2024 होने वाला है ऑस्ट्रेलिया में, जिसके चलते Roman Reigns ने Elimination Chamber को प्रमोट करा है अपने ट्विटर अकाउंट पर। एंड Roman Reigns ने लिखा है, Australia WWE Chamber is coming to Perth on February twenty tickets are on sale now. तो भाई Roman Reigns ने यहां पर Elimination Chamber को प्रमोट करा है, तो इसका मतलब है कि Roman Reigns में भी दोस्तों Elimination Chamber में तगड़ा मैच रसल कर सकते हैं। एंड अगर वो मैच रसल करते हैं तो उनके अपोनेंट कौन होने चाहिए, ये भी आप लोग कमेंट करके प्रेडिक्शन कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की, जो कि जुड़ी है बीस्ट Brock Lesnar से। तो देखो, Brock Lesnar ने समर स्लैम में अपना लास्ट मैच रसल करा था कोडी रोड्स के अगेंस्ट, जिसके बाद वो काफी सेड थे एंड ऐसा लग रहा था कि Brock Lesnar WWE को लेफ्ट कर चुके हैं। लेकिन दोस्तों अब WWE WrestleMania 40 के लिए Brock Lesnar को एडवर्टाइज कर रही है एंड बीस्ट Brock Lesnar WrestleMania में तगड़ा मैच रसल करेंगी। तो इसका मतलब WrestleMania वीक में Brock Lesnar WWE में अपना रिटर्न कर लेंगे एंड पॉसिबिलिटीज काफी ज्यादा है कि रॉयल रंबल में Brock Lesnar अपना रिटर्न कर ले। तो हाँ, WrestleMania में Brock Lesnar तगड़ा मैच रसल करेंगे, तो उनके अपोनेंट कौन होने चाहिए ये भी कमेंट करके जरूर बताना। बात करते हैं John Cena की। तो देखो, John Cena क्राउन ज्वेल में solo sikoa के अगेंस्ट तगड़े मैच में हार गए एंड काफी बुरी तरीके से उनकी हार हुई थी, जिसके बाद वो काफी अपसेट थे एंड उनकी रिटायरमेंट को लेकर काफी सारी रिपोर्ट्स उसके बाद आ चुकी है। लेकिन फिलहाल एक लेटेस्ट अपडेट की अकॉर्डिंग दोस्तों John Cena का जो करंट रन था WWE के साथ, यानी उन्होंने मनी इन द बैंक में रिटर्न करा, उसके बाद स्मैकडाउन में, उसके बाद इंडिया में आकर रसल करा फास्ट लेन में एंड क्राउन ज्वेल में उन्होंने रसल करा। एंड फाइनली दोस्तों अब John Cena का जो करंट रन था वो एंड हो चुका है एंड इन फ्यूचर कभी John Cena वापस आ सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट वीक या survivor series में या फिर रॉयल रंबल में John Cena नहीं आने वाले। तो हाँ, ये John Cena को लेकर अपडेट थी। जो करंट रन था उनका WWE के साथ वो एंड हो चुका है। वो वापस 118 दिनों के बाद हॉलीवुड में जा चुके हैं अपनी मूवीज को बनाने के लिए। तो हाँ, John Cena का जो करंट रन था वो एंड हो चुका है WWE के साथ। तो बस ये कुछ अपडेट्स थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, कमेंट करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।